हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों ये जो वीडियो है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी स्टूडेंट के लिए, चाहे आप किसी भी क्लास में हो। आप सभी को तो पता ही होगा कि नए सेशन शुरू हो गए हैं, क्लास टेंथ के स्टूडेंट इलेवेंथ में आ गए, इलेवेंथ वाले ट्वेल्थ में आ गए, और आप सबको अब फील भी हो रहा हो कि अब बहुत होगी मस्ती, अब पढ़ाई शुरू करनी चाहिए। क्लासेज भी शुरू हो गई होंगी। आप डेली सोचते होंगे कि पढ़ाई शुरू करनी चाहिए, लेकिन आप कर नहीं पा रहे होंगे, जिसकी वजह से आपको फ्रस्ट्रेशन हो रही होगी और ख़ुद पे भी गुस्सा हो रहा है कि मैं पढ़ाई क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, मुझसे पढ़ाई क्यों नहीं हो पा रही। तो दोस्तों इसमें आपकी गलती नहीं है, इसके पीछे एक रीज़न है। एक्चुअली होता ये है कि समर वेकेशंस आती है, उसमें हमें जो पढ़ाई का रूटीन है वो गड़बड़ हो जाती है, और फिर जब क्लासेस शुरू होती है, नया सेशन शुरू होता है, तो सोचते तो हैं कि हम पढ़ाई करें, लेकिन हम पढ़ाई कर नहीं पाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे एकदम इजी टिप्स दूंगा, एक ही टिप्स दूंगा और वो मैं गारंटी देता हूं अगर आप उस चीज़ को फॉलो करते हैं, जो कि एकदम ईजी है, बहुत टफ भी नहीं है, आपका जो भी पढ़ाई का रूटीन है आप उस पर हंड्रेड परसेंट वापस आएंगे और उसके बाद आप एकदम अच्छे से अपनी पढ़ाई करने लगेंगे। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। एक और मैं बात आपको बता दूं, मेरी जो भी वीडियो होगी ना, ऐसा कुछ नहीं कि मुझे कहना है तो मैं कुछ भी कह दूंगा, क्योंकि कहने और करने में बहुत फ़र्क होता है। मैं वही चीज़ कहूँगा जो आप कर सकते हैं और जो आपके लिए बेनिफिशियल होगी। तो दोस्तों आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके बगल में जो बेल आइकन है उसमें ऑल नोटिफिकेशन के ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए। तो चलिए बिना टाइम इस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि वीडियो क्लास में कुछ ऐसे टिप्स है जो आपको हमेशा काम आएंगे। चलिए सबसे पहले मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ। मान लीजिए कि आपका एक दोस्त है, वो कुछ करता नहीं है, बस मज़े करता है, खाता पीता है, मूवी देखता है, दोस्तों के साथ मज़े करता है, वॉकिंग एक्सरसाइज वो कुछ नहीं करता है, और आपने सोचा कि उसे एक रेसिंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट करा दूं और आप उम्मीद कर रहे हैं कि वो जीत जाएगा, तो क्या ऐसा पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है ना, आप खुद ही समझिए इस बात को। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपने दोस्त को ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, उसे धीरे धीरे टिप्स देनी पड़ेगी, उसे पहले वॉकिंग शुरू करनी पड़ेगी, उसे डेली उस चीज़ की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तब अगर वो अच्छे से करता है तब वो एक दिन उस रेस में पार्टिसिपेट करने लायक होगा और हो सकती है कि वो उस रेस को जीत भी जाए। एकदम परफेक्ट है, आपको सारी चीज़ समझ में आएगी। बस वही चीज़ हमारे साथ होती है, जैसे कि जब समर वेकेशन होता है, उसके पहले जब एग्जाम्स खत्म होते हैं, उसके बाद समर वेकेशन होता है, तो एग्जाम्स के बाद तो हमें पढ़ाई हो ही नहीं पाती है, बहुत कम हो पाती है, और समर वेकेशन वगैरह में जो काफ़ी गैप हो जाता है, दो तीन महीने का गैप हो जाता है, उस अकॉर्डिंग हमारी पढ़ाई का जो टाइम टेबल होता है एकदम गड़बड़ हो जाता है। और आप सोचते हो कि सेशन शुरू होते ही हम एकदम जैसे एग्जाम के पहले पढ़ते थे पाँच घंटे, छः घंटे, आठ घंटे, उस अकॉर्डिंग सेशन शुरू होते ही पढ़ ले, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है।
आपको क्या करना पड़ेगा, आपको खुद को पहले प्रैक्टिस देनी पड़ेगी, खुद को वार्म अप करना पड़ेगा कि हाँ पहले हम उस लेवल तक पढ़े। आप सोचो कि आप आठ घंटे पढ़ लो, लेकिन आपने पिछले दो महीने में आधे घंटे भी एक अच्छे से पढ़ाई नहीं की, तो क्या आप कर सकते हो? पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है ना। तो बस आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको खुद को प्रैक्टिस देनी है, खुद को प्रैक्टिस कराना है कि हाँ आप अच्छे से पहले पढ़ाई कर रहे हो। आप आठ घंटे का मत सोचो, आप बस एक घंटे का सोचो, दो घंटे का सोचो। अगर एक दो घंटे भी नहीं हो पा रहे तो आप आधे घंटे का सोचो। मैं बताता हूँ कैसे। जैसे कि मान लीजिए कि आपको कोई भी सब्जेक्ट है, जो भी आपने स्ट्रीम सेलेक्ट की, उसमें जो भी सब्जेक्ट है, आप सबसे पहले सोचो ना कि आप इस सब्जेक्ट में आज दो घंटे पढ़ाई करोगे। चलो हटाओ, दो घंटे का भी छोड़ो, आप एकदम मिनिमम लेके चलो, आधे घंटे आप पढ़ाई करोगे, आप इस सब्जेक्ट के तीन क्वेश्चन आप सॉल्व करोगे, या फिर आज इस सब्जेक्ट के आप तीन क्वेश्चन लर्न करोगे। जब आपको तीन क्वेश्चन सॉल्व करना होगा ना तो लगे कि यार तीन ही तो क्वेश्चन है, चलो बैठ के कर लेते हैं ना, कितना टाइम लगेगा, आधा घंटा का काम है, दस मिनट का काम है, बीस मिनट का काम है, जितने भी देर आपको लगे। और वही आप सोच लोगे कि नहीं यार मेरी तो पढ़ाई नहीं हो पा रही है, एकदम अपनी टाइम टेबल एकदम अच्छे से बना ले कि सुबह में चार बजे उठना है, फिर दोपहर में पढ़ना है, शाम में पढ़ना है, रात को ग्यारह बजे तक पढ़ना है, एकदम दस घंटे का टाइम टेबल बना ले। लेकिन आपने पिछले दो तीन महीने में एकदम अच्छे से पढ़ाई नहीं की, एक घंटे आधे घंटे भी नहीं पढ़ा, तो बिल्कुल भी फॉलो नहीं हो पाएगा, वो बस आपका टाइम बर्बाद होगा और आप डिमोरलाइज भी हो जाएंगे दोस्तों। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, आप टाइम टेबल फॉलो कीजिए, बनाइए, फॉलो कीजिए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन पहले आप खुद को उस स्टैंडर्ड पे लीजिए, उस लेवल पे लीजिए, ताकि आप दस घंटे, आठ घंटे, छः घंटे जितनी भी देर आपको पढ़नी है आप उतनी पढ़ाई कर सके। जैसे कि एकदम छोटा टारगेट लेके चलना है, आपको तीन क्वेश्चन भी ज़्यादा लग रहा है, अब दो क्वेश्चन लेके चलो, एक क्वेश्चन लेके चलो। कहने का मतलब शुरू तो करो, पहले आपकी गाड़ी चलनी शुरू तो उसके बाद आप एक्सेलरेट करते जाना ना। अब गाड़ी आपकी चल ही नहीं रही, आप सोच रहे हो कि इसे एकदम भगाने की तो कहाँ से होगी। तो सबसे पहले आप शुरू करो, आप आधे घंटे पढ़ो, आप सोचो कि चलो मेरी पढ़ाई नहीं हो पा रही लेकिन मैं आज इस सब्जेक्ट के दो क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, इस सब्जेक्ट के दो क्वेश्चन याद करूंगा। इस तरीके से जब आप दो दो क्वेश्चन डेली कर ले रहे हो, डेली करना है, चाहे किसी भी कीमत पे हो जाए, डेली आपको करना है। ये नहीं कि आज दो क्वेश्चन याद किया था कल नहीं किया, आपको डेली दो क्वेश्चन याद करने हैं। अब जब आप देखो आपको फील होने लगे कि दो क्वेश्चन तो कर ले रहा, उसके बाद लगे कि और थोड़ा पढ़ लेते क्या, तो आप उठो मत, आपको मन कर रहा है कि दो क्वेश्चन याद करने के बाद कि आप और पढ़ो तो आप उसे पढ़ो। जब आप ऐसे दो चार दिन कर लो तो फिर लगे कि आप कम से कम उस लेवल तक तो हो गया ना कि आप बैठ के आधे घंटे पढ़ाई कर लो। अब आप उसको और बढ़ाने की कोशिश करो, सोचो कि चलो मैं दो क्वेश्चन सॉल्व करता था, अब आज मैं चार क्वेश्चन सॉल्व करता हूँ। जब आप चार क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे तो आपकी पढ़ाई एक आधे घंटे से लेके एक घंटे तक पहुंच जाएगी। इस तरीके से आप एक घंटे अगर दो चार दिन पढ़ लेते हो, आप कंफर्टेबली एक घंटे अच्छे से पढ़ाई कर लेते हो, तो फिर दो घंटे पे ले जाओ।
इस तरीके से आपको शुरू करना है। ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है कि, कि कल तक आप बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं करते थे और आप आज सोच रहे कि आज आप आठ घंटे पढ़ाई करेंगे, दस घंटे पढ़ाई करेंगे। ऐसा करेंगे तो आपका प्लान बिल्कुल भी फ्लॉप हो जाएगा और आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आएगा खुद पे। तो इसीलिए पहले एकदम मिनिमम टारगेट लेके चलिए, एकदम छोटा टारगेट लेके चलिए कि आधे घंटे पढ़ाई करनी है, एक घंटे पढ़ाई करनी है। जब आप उतनी देर अच्छे से पढ़ाई कर ले तब उसको धीरे धीरे इंक्रीज करते चाहिए। उसके बाद आपको जितनी ज़रूरत है, छः घंटे, आठ घंटे, दस घंटे, जितनी भी देर आप पढ़ना चाहते हैं तब उतना पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों यही एक तरीका है जिससे कोई भी कर सकता है। यार आधे घंटे तो अगर हमारा मन ना हो ना तब भी हम पढ़ सकते हैं कि नहीं है। अगर हमारा मन नहीं है तब भी हम आधे घंटे पढ़ सकते हैं। और उसके बाद आप जैसे जैसे मैंने बताया कि अगर आप आधे घंटे कंफर्टेबली पढ़ लेते हैं तो उसको धीरे धीरे इंक्रीज करते जाए। तो दोस्तों ये एक बहुत छोटी सी टिप्स थी और बहुत ईजी टिप्स थी जिससे आप में से कोई भी फॉलो कर सकता है। तो दोस्तों आप ऐसा ही कीजिए, मैं खुद भी ऐसा ही करता हूँ जब मेरे साथ ऐसा होता है। उसके अलावा दोस्तों एक और बात, आपको Study से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी कंफ्यूजन, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम का जो यूजर नेम आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, Ayush Arena, जो कि चैनल का ही नेम है। दोस्तों वहाँ पे आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे और वहाँ पे आपको जितने भी डाउट होंगे मुझसे बात करके आप दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एक छोटी सी वीडियो थी, I hope ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी और आप अपनी पढ़ाई पे जो भी रूटीन आपको खो दिए हैं आप उस पर वापस आके एकदम अच्छे से पढ़ाई करेंगे। तो गाइज आप इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए। इस वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भूलना ही नहीं है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप सभी ने देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।